सो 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 और मैं गया, अब Command Prompt जो खुला है उसको बंद कर दो पहले, और अब नया Command Prompt खोलोगे ना तो आपको जादू दिखेगा, मतलब मजा आ जाएगा, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल चुका है। डन भाई। हमने प्रमाण प्रमाण में जाना है, मेरी इसमें दिस पीसी नहीं, मेरा लैपटॉप है, क्योंकि ये मेरा लैपटॉप। आप जो ये वीडियो देख रहे हो ये one of the unique video है यूट्यूब पे, ये अभी तक किसने यूट्यूब पे नहीं बताई हुई है। सो प्रॉब्लम ये है कि अपन जब भी कोई Command Prompt यूज करते हैं और कुछ कमांड्स रन करते हैं तो आप देख सकते हो कि ये इधर से आगे निकल जाता है। तो अपन चाहते हैं कि ये जो ये डिस्प्ले है ना ये बदल जाए, ये कुछ और हो, जैसे इधर कुछ हो ये नेक्स्ट लाइन पे, और फिर मैं वहाँ पे Command Prompt पे कमांड्स लिखूँ तो ये चेंज भी मतलब आगे पीछे भी हुआ तो अपना सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सो, इसका सॉल्यूशन क्या है, ये मतलब प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करना। सो, कमांड का नाम है प्रॉम्प्ट, मतलब Command Prompt पे कमांड का नाम है प्रॉम्प्ट। वाह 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 वाह। तो मैंने अगर प्रॉम्प्ट लिखा और इसके आगे आपको कोई भी टेक्स्ट लिखना है वो इधर प्रॉम्प्ट हो जाएगा। जैसे मैंने लिखा ASDF और स्पेस और हिट एंटर, तो आप देख सकते हो ये ASDF आ गया और स्पेस आ गई। भाई ये प्रॉब्लम था और ये इसका सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन कैसे आया, हमने प्रमाण प्रमाण प्रॉम्प्ट कमांड का यूज किया और उसके आगे कुछ टेक्स्ट लिखा और वो इधर आ गया। लेकिन आप ऐसा तो नहीं चाहोगे कि ये टेक्स्ट दिखे, आप चाहोगे कि ये पाथ दिखे या फिर कुछ अनोखा दिखे। जैसे अगर मैं यहाँ पे प्रॉम्प्ट ग्रेटर देन का सिंबल करूँ और स्पेस डालूं तो यहाँ पे ये एरर आता, या फिर आपको कुछ और होना होगा तो। सो, पहला एरर क्या है कि ये जो प्रॉम्प्ट पे ये अपन जो बता रहे हैं वो इधर एक एरर आ रहा, और दूसरा कि अगर मैंने ये समझो प्रॉम्प्ट बंद कर दिया और अगर मैंने और एक खोला, खुल जा, हाँ और एक खोला, तो आप देख रहे हो अपन ने चेंजेस किए थे SDF, तो ये नहीं आ रहा। So problem one, problem two, इसको सॉल्व कैसे करें, तो चलिए शुरू करते हैं। सो, आपको दिस पीसी में जाना है, मेरी इसमें दिस पीसी नहीं मेरा लैपटॉप है, क्योंकि ये मेरा लैपटॉप है ना, समझ रहे हो ना। तो आपको इधर जाना है दिस पीसी या फिर माय कंप्यूटर या मेरा लैपटॉप, जो भी आपकी इसमें है। ओके, इधर गए, राइट क्लिक करो, प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज, यहाँ पे जाना है। ये एडवांस सिस्टम ये देख रहे हो, ये जो है ना, ये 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 जो ये ये पाथ पे जाना है, ये पाथ पे गए, फिर एनवायरमेंटल वेरिएबल्स, और अब आपको यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करना है। अब आप यहाँ पे भी क्रिएट कर सकते हो, नीचे भी क्रिएट कर सकते हो। अगर ऊपर क्रिएट किया तो वो स्पेसिफिक यूजर के लिए होगा। अगर आपके कंप्यूटर पे एक या एक से ज़्यादा यूजर है तो मैं बोलूँगा नीचे ही क्रिएट करो, सबसे बेस्ट रहेगा। तो न्यू पे क्लिक करो और प्रॉम्प्ट लिखो, और नीचे वैल्यू लिखो, जैसे मैंने लिख दी ए एस डी एफ और स्पेस और ओके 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 ओके, और मैं गया। अब Command Prompt जो खुला है उसको बंद कर दो पहले, और अब नया Command Prompt खोलोगे ना तो आपको जादू दिखेगा, मतलब मजा आ जाएगा, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल चुका है। डन भाई। अब आप Command Prompt कहाँ पे भी खोलो, अपन ने जो यहाँ पे स्पेसिफाई किया था ना वो वेरिएबल में, वो वैल्यू दिखेंगी। तो ये अपन ने कहाँ से किया, ये अपन ने इधर जाके किया। आप ये Command Prompt से भी कर सकते हो, आप ऐसे लिख के setx prompt और मैंने लिख दिया क्यू डब्ल्यू ई या फिर RVR लिखते ना यार, RVR समझ रहे हो ना, और स्पेस और हिट एंटर। तो ये रहा स्पेसिफाइड वैल्यू वॉज सेव्ड। अब भी वो इधर दिखेगी नहीं क्योंकि एक बार अपने को Command Prompt बंद करना पड़ेगा और वापस से खोलना पड़ेगा। अरे यार, तो देखा जम गया ना। लेकिन आप देख रहे होंगे मैंने RVR स्पेस डाला था, इधर स्पेस नहीं आई क्योंकि ये है प्रॉब्लम नंबर टू, जिसमें अपन वो ग्रेटर देन वगैरह ये जो स्पेसिफिक सिंबल्स होते हैं ना ये नहीं होता है। तो इसको कैसे सॉल्व करें? सो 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 तो आपको इधर लिखना है P R O M P prompt slash question mark और एंटर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सब डिटेल मिल जाएंगी। तो ये मेरे को कुछ ये मजा नहीं आया Command Prompt पे दिखता, मैं इधर यहाँ पे क्लिप कर दूंगा कॉपी करने के लिए। मैंने क्लिप कर दिया और अब नोटपैड या सबलाइम या किधर भी आओ और कंट्रोल वी दबाओ। तो ये देखो इसमें ये क्या बता रहा है कि अगर आपको एम परसेंट यूज करना है तो डॉलर ए यूज कीजिए, लेस देन ग्रेटर देन के सिंबल यूज करने हैं तो ये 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 वगैरह। तो इसमें मेरे को सबसे अच्छा लगता है ये वाला, और एक लगता है डॉलर डॉलर वाला, किधर है ये रहा, ये दोनों। तो जैसे मैं बताता हूँ एग्जाम्पल के साथ, ये Command Prompt पे गए और आप इसमें ऐसा लिखो प्रॉम्प्ट डॉलर डॉलर, तो आप देख सकते हो डॉलर हो गया। और ग्रेटर देन होना तो डॉलर जी डॉलर, अब ये छोटा बड़ा रिया तो कुछ लफड़ा नहीं है, देख रहे हो ये तीन ग्रेटर देन आ गए। और, और एक चीज बताता हूँ, dollar, G G, sorry dollar G dollar G dollar underscore dollar G dollar G और अब इंटर। तो आप देख सकते हो ये डॉलर अंडरस्कोर क्या करता है, ये न्यू लाइन पे आता है। और ओरे का इधर डॉलर पी करके, अगर मैंने डॉलर पी किया, अच्छा सॉरी यहाँ पे पहले प्रॉम्प्ट लिखना पड़ेगा ना, मैं भी कितना बड़ा बेवकूफ हूँ ना, डॉलर पी और ईट एंटर। तो आप देख सकते हो ये अपने को करंट ड्राइव का लोकेशन देता है। तो जो डिफॉल्ट वैल्यू होती है ना वो यही होती है, ऐसी पहले तो मैं इसको कुछ और प्रॉम्प्ट कर लेता हूँ ए एस डी एफ या फिर ये हाँ। तो जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है ना वो कुछ इस तरह ही होती है, prompt dollar P dollar G खत्म। तो आप जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू देखते हो ना वो ये सेट किए हुए होते हैं, तो अपन इसको ओवरराइड कर रहे हैं। सो, मेरी जो फेवरेट वाली है ना वो ये है। तो इसमें क्या है, डॉलर प्री मतलब पाथ दिखेगा, फिर डॉलर अंडरस्कोर यानी न्यू इस पे आएगा, फिर एक डॉलर की साइन और स्पेस। ये क्या है मैं ये बताता हूँ, ये कॉपी किया मैंने और P R O M P prompt prompt. So ये क्या है मैं बताता हूँ। ये मैंने किया प्रॉम्प्ट और इसको किया पेस्ट और हिट एंटर। आप देख रहे हो ये सबसे बेस्ट है। ये मैक पे जैसा दिखता है ना कुछ वैसा हो रहा है। यहाँ पे पाथ है, न्यू लाइन पे है, डॉलर का सिंबल और यहाँ पे एक स्पेस भी है देखना। तो अब अगर आप कोई भी कमांड रन करोगे जैसे पाइथन, अबे Python manage dot P Y run server वगैरह जो भी आपको जो लिखना है, तो आप देख सकते हो मेरे को ये पूरी कमांड एक साथ दिख रही है। मतलब भाई मजा आ गया। और अब आप अगर सादे एंटर भी स्पेस करके देखोगे तो देखो हर बार ऐसा था। अब मैं क्या करूंगा, ये जो वैल्यू है ना इसको कॉपी की, ये Command Prompt बंद किया, एनवायरमेंटल वेरिएबल्स में गया, यहाँ पे आप देख सकते हो कि अपन ने एक वेरिएबल बनाया था प्रॉम्प्ट नाम का। आपको ये रहा, ये दिखा प्रॉम्प्ट नाम का, इधर जाना है, मतलब इस पे क्लिक करके एडिट पे क्लिक करना है और इसकी वैल्यू चेंज कर देनी है इसको। ओके ओके ओके, और भाई साहब ये वीडियो हो चुका है ख़त्म। अगर अब मैं Command Prompt खोल के बताऊं तो अपना काम जम गया। अबे तेरी तो बदला क्यों नहीं।
तो बेसिकली वो प्रॉब्लम इसलिए आया था कि आप देख सकते हो नीचे के प्रॉम्प्ट वेरिएबल में मैंने वैल्यू तो सेट कर दी थी, लेकिन स्पेसिफिक यूज़र के लिए थोड़ी सेट की थी, तो वो ओवरराइड हो गई। तो दोनों जगह चेंज कर लेना, नहीं तो आगे की वीडियो में देखना मैंने उसका बताया हुआ है सॉल्यूशन।
एक तो आप वहां से कर सकते हो या फिर इधर से भी कर सकते हो, setx prompt और ये वैल्यू डाली और हिट एंटर। सक्सेसफुली हो चुका है। एक बार Command Prompt बंद कीजिए और फिर से खोलिए तो देख रहे हो आप इधर पाथ दिखेगा और नीचे ये दिखेगा। भाई ये वीडियो कैसी लगी बताना, मतलब कुछ नया सिखाओ, ऐसे और वीडियो सुनाओ या फिर यार जो भी यार सब्सक्राइब और लाइक बटन ठोक दो। ऐसे वीडियोस आपको दिखते रहेंगे, आपका नॉलेज बढ़ते रहेगा। और सब्सक्राइब करने में कोई भाई कोई पैसे नहीं लग रहे ना, समझ रहे ना।
फिफ्टी परसेंट लोगों ने ये वीडियो फिफ्टी परसेंट लोगों ने मेरे चैनल पे वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया। आपको वो Command Prompt की वीडियोस अच्छे भी लगते हैं। इसके पहले मैंने वो ट्री वाला वीडियो बताया था, आपको बहुत पसंद आया था। अगर आपको इसके बारे में और कुछ सीखना है तो मैं ये खोलता हूँ। अब आप वापस से सोच रहे होंगे राघव भाई ने ये कैसे खोल दिए ये, तो मैंने हाउ टू ओपन ये वीडियो में बताया था, how to open tabs in new, उसमें ये मैंने बताया था, वो देख लो। तो आप, मैं ये दो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मैंने यहाँ से ही सीखा था बहुत सी चीज़ें और स्टैक ओवरफ्लो से, तो यहाँ से जाके आप और इसके बारे में जानना है तो आप सीख सकते हो। So thank you so much for watching, bye bye.